में आज मैं आप लोग के साथ मयोनीज की रेसिपी शेर करने जा रहे हूं मैंने यहां पर एक अंडा ले लिया है और यह एक कप से थोड़ा सा कम यह कुकिंग ओईल है जिसमें फ्लेवर ना रहे है फ्लेवर लेस आपको लेना है ताकि उसका इसमेल ना आए तो चलिए फटा-फट से हम बनाते हैं एक मिक्सी जार ले लिया है तो वास इसमें मैं यह आपको जितना बनाना है आपको उसी साफ से आप एक ले ले और उसी साफ से सारी कॉंटिटी को बढ़ा ले तो मैं यह पर एंडा ले लिया है और इसे ग्राइन करेंगे तो पहले थोड़ा सॉइल डालेंगे और इसी में यह एक चोथाई चुटकी सॉल्ट है नमक और एक यह शूगर है अब हम इसे ग्राइन करेंगे तो चलिए चेक करते हैं तो बस इसे अब थोड़ा सा स्टर करेंगे हर बार आपको चलाते जाना है और ओल फिर से थोड़ा सा हम एड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा ओल एड़ करते हुए हमें इसे ग्राइन करना है उसके बाद हमें से मिक्स करना है तो देखिए फिर से हम इसे चलाएंगे थोड़ा सा मिक्स करेंगे बस हर बार हम इसे चलाते जाएंगे और जो भी हमने ओईल लिया था हाफ कप से थोड़ा सा ज्यादा समयट करते हुए इसी तरीके से जब तक कि ओई फिनिश नहीं होता और जब तक कि यह गाड़ ही नहीं हो जाती मैयोनीस के टेक्शर के नहीं आ जाती है तब तक हम इसे इसी तरीके से ग्राइंड करते जाएंगे यह देखे मैं आपको दिखाती हूं कितना अच्छा मैयोनीस बनाया है हमारा एकडम मार्केट जैसा बजार मे टेपर के साथ यह दम ऑप्शनल है आप इसे चाहे तो डाले अर चाहे तो ना डाले इस तरीके से आप बनाये मैयोनीस बहुत ही टेस्टी और किसी भी तरीके के स्नेक में आप इसे यूज करें बहुत ही टेस्टी लगेगी तो अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई ह तो प्लीज इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेर भी करें और मेरे चैनल पर अगर आप नहे हैं, तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक्यू फोर वाचिंग